नमस्कार।
नमस्कार।
आइए सुधीर जी।
आइए भैया,
और कैसे हैं आप सुधीर जी?
बहुत बढ़िया दीपक जी।
आप तो इस टाइम के बहुत पंचुअल हैं और आज आप बहुत हैंडसम भी लग रहे हैं।
अरे धन्यवाद, आप मेरे से ज़्यादा हैंडसम लग रहे हैं और आपकी स्माइल भी बहुत अच्छी लग रही है।
Thank you जी।
ये दिवाकर जी हैं, मेरे मित्र हैं और भाभी जी हैं।
नमस्कार जी, नमस्कार। आइए आइए प्लीज़ बैठिए आप लोग, आइए बैठिए सुधीर, आइए दिवाकर जी, बैठिए भाभी जी। जी दिवाकर जी, आपका हमारे घर में स्वागत है। भाभी जी आपका भी।
दीपक जी, ये दिवाकर जी हैं। हम दोनों दस साल से बहुत अच्छे दोस्त हैं और यहाँ की जो बचपन से हम लोग साथ में खेलते कूदते आए हैं और आज तक का जो सफ़र है वो हम लोगों का बहुत अच्छा रहा है। तो मैंने सोचा कि मैं आपसे एक बार मिलवाने आऊँ ताकि ये भी हमारी galway कंपनी के बारे में जान सकें। दिवाकर, ये दीपक जी हैं, बहुत ही सज्जन व्यक्ति हैं, इनकी एक शॉप है और एक बहुत बढ़िया बिजनेसमैन है और समाज में इनकी बहुत बड़ी प्रतिष्ठा है और ये दिल के बहुत ही नेक सच्चे इंसान हैं, इसीलिए तो।
अरे अरे सुधीर जी बस कीजिए, बहुत ज़्यादा हो गया। अब आप तो शर्मिंदा ही कर रहे हैं मुझे। हाँ, सबसे पहले ये बताइए आप लोग क्या लेंगे? चाय, कॉफ़ी, क्या लेंगे आप?
जी शुक्रिया, अभी कुछ नहीं, अभी तो एक गिलास पानी लूँगा।
ज़रूर दिवाकर जी, पानी तो पियेंगे ही। सरिता ज़रा पानी लेकर आना। और हाँ सरिता, अभी हम लोग थोड़ी देर एक मीटिंग में बिजी रहेंगे, इसलिए करीब आधे घंटे बाद आप हम सभी के लिए गर्मा गर्म चाय लेकर आना, ठीक है ना दिवाकर जी? आप पहली बार हमारे घर पर आए हैं, चाय तो आपको पीनी ही पड़ेगी।
सर इसकी क्या ज़रूरत है, आप परेशान मत होइए।
नहीं दिवाकर जी, इसमें परेशानी कैसी? आप मेरे घर पहली बार आए हैं और अतिथि भगवान का रूप होता है। वो कहते हैं ना कि अतिथि देवो भवः, इसलिए कुछ तो लेना पड़ेगा। अच्छा एक बात बताइए, सुधीर आपके बहुत खास दोस्त हैं ना?
बिल्कुल जी, वो बहुत ही खास दोस्तों में से एक हैं।
आप सुधीर के दोस्त हैं और सुधीर मेरे दोस्त हैं, तो इस नाते आप भी मेरे दोस्त हुए ना। तो फिर ये आपका एक परिवार है और हम एक फैमिली है, चाय तो ज़रूर चलेगी।
जी ठीक है।
ठीक है सरिता, ठीक आधे घंटे बाद आप हम सब के लिए गर्मा गर्म चाय ले आना, हम सब साथ मिलकर चाय पियेंगे। दिवाकर जी, जैसा कि आप जानते हैं, आज हम यहाँ एक शानदार बिजनेस अपॉर्चुनिटी पर बात करने के लिए बैठे हैं। मैं और सुधीर पहले से यह बिजनेस साथ मिलकर कर रहे हैं। आज मैं आपको भी शानदार बिजनेस अपॉर्चुनिटी और अपने काम के बारे में विस्तार से बताऊंगा। अगर आपको ये बिजनेस अपॉर्चुनिटी अच्छी लगे तो आप भी हमारे साथ आ सकते हैं। अगर किसी कारणवश आप इस बिजनेस को ना भी करना चाहें तो बेहिचक मना कर सकते हैं। तो क्या मैं अपनी बात शुरू करूं?
जी ठीक है।
मैं अपनी बात शुरू करूं इससे पहले मेरा आप सबसे एक नम्र निवेदन है कि जब हम आधा पौना घंटा बात करने वाले हैं तो उसमें किसी तरह की कोई डिस्टरबेंस ना हो। तो इसलिए अगर आपको कोई ज़रूरी कॉल करनी है तो कृपया अभी कर लें। तो कोई ऐसा सच बहुत ज़रूरी कोई कॉल तो नहीं है?
नहीं।
और हम सब आधा पौना घंटा बैठने वाले हैं, तो मेरी आप सबसे गुजारिश है कि अपना मोबाइल फ़ोन साइलेंट मोड में डाल दें।
जी।
अगर हम में से किसी को अगर वॉशरूम जाना है तो वो भी पहले हो आए, कहीं वॉशरूम तो अभी जाने की ज़रूरत नहीं है।
नहीं नहीं, कोई ज़रूरत नहीं।
वंडरफुल। प्लीज़ मेरी बात का बुरा मत मानिएगा। दरअसल मैं चाहता हूं कि जब आप अपना कीमती वक्त निकाल कर यहाँ आए हैं तो उसका आपको पूरा फायदा मिले।
जी।
ठीक है
बिल्कुल ठीक है।
जी। तो क्या मैं अपनी बात को शुरू कर सकता हूं?
बिल्कुल शुरू कर सकते हैं।
तो दिवाकर जी, आज मैं आपको चार बातें बताने वाला हूं। पहला, सबसे पहले आपको मैं उस कंपनी के बारे में विस्तार से बताऊंगा जिसके साथ हम इतना शानदार बिजनेस कर रहे हैं। दूसरा, फिर मैं आपको बताऊंगा हमारी कंपनी कौन यानी कि क्या बिजनेस करती है। उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि हमें करना क्या है। और आखिरी में सबसे जरूरी बात बताऊंगा जिसके लिए आज हम सब यहाँ इकट्ठा हुए हैं, वो ये कि बिजनेस को करके हमको मिलेगा क्या, यानी इस बिजनेस के जरिए कैसे और कितनी कमाई करेंगे हम। तो दिवाकर जी, आपको बता दूं कि जिस कंपनी के साथ मैं और सुधीर मिलकर काम कर रहे हैं उस कंपनी का नाम है Glaze trading India private limited और उस कंपनी का जो ट्रेडमार्क है वह है galway. अच्छा दिवाकर जी, एक बात बताइए, क्या आपने हमारे ट्रेडमार्क galway या हमारी कंपनी Glaze के बारे में आज से पहले कभी कुछ सुना या जाना है?
जी नहीं, इससे पहले मैंने इस कंपनी का नाम नहीं सुना। आप जिस तरह से बता रहे हैं, मेरे मन में एक सवाल आ रहा है, क्या ये उस तरह की कंपनी तो नहीं है जो मेंबर बनाने का काम करती है?
दिवाकर जी, आपका सवाल ना बिल्कुल दुरुस्त है। मैं आपसे झूठ नहीं बोलूँगा, ये उसी तरह की कंपनी है, लेकिन आज हमने आपको यहाँ मेंबर बनाने के लिए बिल्कुल नहीं बुलाया है। हम जो कर रहे हैं वो कुछ अलग है। फ़िलहाल मैं आपको सिर्फ इतना कह सकता हूँ, अगर आप पूरे खुले मन से आधा पौना घंटा मेरी बात सुनेंगे तो आपको सबसे पहला फ़ायदा तो ये होगा कि आपके घर के राशन का जो बजट है वो आधा हो सकता है, यानी आप अपने महीने के राशन के खर्च में आधा पैसा बचा सकते हैं।
अच्छा।
जी बहुत बढ़िया। मैं आधा पौना घंटा पूरे मन से अपनी बात शुरू करता हूँ। उससे पहले मैं फिर आपसे यही कहूँगा कि अगर आपको अब भी मेरी बात सुनने में कोई हिचक या हेजिटेशन है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। हम और आप बहुत अच्छे मित्र हैं और आगे भी रहेंगे। मैं इस बात को यहीं बंद कर देता हूँ और हम आराम से चाय पीते हैं, गप्पे मारते हैं। और अगर आप आधा घंटा मुझे खुले मन से देना चाहते हैं और मेरी बात को सुनते हैं तो आपको सारी बातें मैं विस्तार से बताता हूँ। बोलिए, आप क्या चाहते हैं, क्या आज्ञा है आपकी?
अरे नहीं, आप आराम से बताइए। अभी तक आपने जितनी बातें आराम से और विनम्र तरीके से बताई है, मैं आगे भी जानना चाहूँगा कि और क्या है।
चलिए बहुत बढ़िया, मुझे ये जानकर बहुत बढ़िया लगा। तो हम अपनी बात को आगे कंटिन्यू करते हैं। अब मैं आपको पूरा समझाना शुरू करता हूँ अपनी कंपनी के बारे में।
जी।